तो क्या शुरू किया जाए? स्वागत है बच्चों आपका इस चैनल पर, और आज की क्लास बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्लास है, बिकॉज आज आप लोग समझने वाले हैं कि स्पर्श रेखा का समीकरण और अभिलंब का समीकरण कैसे ज्ञात करते हैं। ठीक है, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। मैंने ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में भी मैंने डिटेल में बताया था कि आप रेखाओं की प्रवणता कैसे निकाल सकते हैं, उसके तीन तरीके हैं, मैंने ऑलरेडी पिछले वाले लेक्चर में बताया था, और उससे भी पिछले वाले लेक्चर में जिसमें मैंने बेसिक समझाया था उसमें भी मैंने पूरा एक्सप्लेन किया था। ठीक है, तो अगर आप में से किसी ने भी वो videos नहीं देखे हैं तो जा कर के भैया देखो, क्योंकि वो videos आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होने वाले हैं। ठीक है, आज के क्लास में हम लोग समझते हैं जो हमें इंपॉर्टेंट चीज़ें लगती हैं। मैं हर क्लास में सबसे पहले चैप्टर का बेसिक बताता हूं और बेसिक के बाद में मैं आपको क्वेश्चंस कराना शुरू करता हूं, जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आता है। ठीक है, तो मेरा, मेरी उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे और अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे, इसीलिए मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं। और अगर आपको video पसंद आता है, आपको समझ पाते हैं, तो भैया इस video को लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, जिससे वो भी आएँ और यहाँ पर अच्छे से पढ़ाई कर सकें मैथमेटिक्स की और फिजिक्स की। ठीक है, केवल यही चैनल है आपके पास जहाँ पर आप मैथमेटिक्स को सबसे सरल तरीके से सीख सकते हैं और साथ ही साथ में फिजिक्स को भी फील कर सकते हैं, जो ऑलरेडी अपलोडेड है हमारे चैनल पर। अगर आप फिजिक्स के स्टूडेंट हैं, होंगे ही होंगे अगर मैथ्स पढ़ते हैं, ठीक है, तो आपके लिए मैं फिजिक्स का पूरा का पूरा कोर्स हमारा अपलोडेड है। आप जाइएगा चैनल में, चैनल पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो वहाँ पर playlist में जाइएगा, playlist सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर सारी playlist चैप्टर वाइज आपको मिल जाएंगी, आराम से आप पढ़ाई कर सकते हैं। चलो हम आज की बात करते हैं। आज हम क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज आपको दिख रही है कि 6.3 है और इस एक्सरसाइज के 6.3 का भैया हम क्वेश्चन नंबर 10 से शुरू करने वाले हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमने 1 से 9 तक के क्वेश्चंस पिछले वाले लेक्चर में डिस्कस किए थे, आपने आपको पता ही होगा अगर आप रेगुलरली यहाँ पर पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर 10 से क्वेश्चन का मतलब फॉर्मेट चेंज हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 1 से 9 तक के में कहा गया था कि भैया प्रवणता ज्ञात कीजिए, अभिलंब की प्रवणता और स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात करने को कहा था। यहाँ पर अब कह रहा है कि अब स्पर्श रेखा का समीकरण और अभिलंब का समीकरण ज्ञात कीजिए। अब अभिलंब का समीकरण या स्पर्श रेखा का समीकरण कैसे ज्ञात करना है, मैं तुमको थोड़ा सा बेसिक बताता हूँ, उसके बाद में क्वेश्चन पर आता हूँ। मैंने यहाँ पर लिख दिया है m प्रवणता वाली एवं बिंदु x1 y1 से जाने वाली रेखा का समीकरण है। वो अभिलंब का हो या फिर स्पर्श का हो उससे नहीं मतलब है। अगर कोई ऐसी रेखा है जिसकी प्रवणता आपके पास दी गई है m और वो किस एक बिंदु से होकर के जा रही है, x1 y1 एक बिंदु दिया है, तो एक प्रवणता दी गई है उस रेखा की और उस रेखा पर स्थित कोई बिंदु दे दिया है, तो हम उस रेखा का समीकरण ज्ञात कर सकते हैं y माइनस वाई वन बराबर m into x minus x one फॉर्मूले से। ठीक है, तो ये किसी भी रेखा का समीकरण है, ये स्पर्श रेखा का मैं नहीं बता रहा हूँ, ये किसी भी रेखा का समीकरण है जिसकी प्रवणता m है और जिसका बिंदु x1 y1 है। ठीक है, अब जरा समझिए, अब हम जब स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करेंगे, सुनिए, स्पर्श रेखा का जब आप समीकरण ज्ञात करेंगे तो m की जगह पर स्पर्श रेखा की प्रवणता रखी जाएगी और बिंदु रखे जाएंगे, ठीक है। जब आप अभिलंब रेखा का समीकरण ज्ञात करेंगे तो m की जगह पर अभिलंब रेखा का समीकरण या प्रवणता रखी जाएगी। समझो जरा मैंने क्या बोला है, जब स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करना है तो m की जगह पर स्पर्श रेखा की प्रवणता, जब आप अभिलंब का समीकरण ज्ञात करेंगे तो m की जगह पर अभिलंब की प्रवणता। बस दिक्कत नहीं है, केवल एक ही फार्मूला है स्पर्श रेखा के लिए और अभिलंब रेखा के लिए, सेम फार्मूला है, बस प्रवणता आपकी बदल जाएगी, ठीक है। अब प्रवणता कैसे आप निकालोगे, तो स्पर्श रेखा की प्रवणता कैसे ज्ञात करते हैं, जो भी आपके पास वक्र दिया होगा उसका आप x के सापेक्ष अवकलन करेंगे, मतलब dy बटे डी एक्स निकालेंगे एट x one Y one पर। मैंने पिछले वाले वीडियो में ये डिस्कस किया था और समझाया भी था आपको, ठीक है, कैसे निकाला जाता है, मैंने पूरा प्रोसेस बताया, बहुत सारे क्वेश्चंस भी आए थे उनको भी सॉल्व किया था, ठीक है। तो ये इस तरह से m निकाल सकते हैं। अगर आप अभिलंब रेखा की प्रवणता निकालना चाहते हैं तो minus d x upon d y आपको चाहिए होगी। ये निकालोगे कैसे, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले m निकाल लेना है, मतलब dy by D x ज्ञात करना है, स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात करिए। स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात करने के बाद में अगर उसका आप इन्वर्स ले लेते हैं, मतलब उसको पलट देते हैं और माइनस लगा देते हैं, चिन्ह बदल देते हैं, तो वो अभिलंब रेखा की प्रवणता हो जाती है। अब जरा समझो एक बात यहाँ पर, एक जरा ध्यान से सुनना। अगर आपके पास स्पर्श रेखा की प्रवणता दी है, देखो स्पर्श रेखा की प्रवणता दी है m, तो अभिलंब की भैया प्रवणता जो हो है वो माइनस का वन अपान एम हो जाएगा, पलट देंगे और माइनस लगा देंगे। लेकिन आगे सुनना, अगर आपको अभिलंब की प्रवणता बता दी गई कि m है, अभिलंब की प्रवणता क्या है, m है, तो स्पर्श की प्रवणता क्या होगी, तो ये माइनस वन अपान एम हो जाएगा। समझो, अगर स्पर्श की प्रवणता m है, ठीक है, तो अभिलंब की प्रवणता निकालनी है तो उल्टा करिए, माइनस लगाइए। और अगर अभिलंब रेखा की प्रवणता दी है उससे आप स्पर्श रेखा की प्रवणता निकालना है तब भी वही करना है, उल्टा करिए, माइनस लगाइए तो स्पर्श रेखा की हो जाएगी। तो अभिलंब की दी हो तो स्पर्श में बदल लेंगे, स्पर्श रेखा की दी हो प्रवणता तो अभिलंब रेखा की प्रवणता में बदल लेंगे, ये तो आप कर ही लेंगे। चलो, अगर इतनी बातें आप समझ गए हैं तो अब हम शुरू करते हैं क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर टेन से हम लोग चलना है। एक बात याद रखना, स्पर्श रेखा का समीकरण हो या फिर अभिलंब रेखा का समीकरण हो, आपको जरूरत क्या है, दो चीजें। आपको m मतलब प्रवणता उसकी पता होनी चाहिए और किस बिंदु से होकर के जा रही है कोई एक बिंदु पता होना चाहिए। बस अगर ये दो दो चीजें पता है तो आप रेखा का समीकरण निकाल पाएंगे, स्पर्श रेखा का हो या फिर अभिलंब रेखा का हो। मेरे ख्याल से आपने ये नोट कर लिया होगा। अब हम बढ़ते हैं भाई आगे और क्वेश्चन लेते हैं। देखो मैं आपको बेसिक समझा करके फिर आगे मैं क्वेश्चंस आपको करा रहा हूँ, इसलिए बहुत अच्छी तरीके से मैं समझाने का प्रयास करता हूं। अगर आप हमसे पढ़ रहे हैं तो भैया अगर वीडियो पसंद आता है तो यार लाइक किए बिना मत जाइएगा, क्योंकि आपके लिए हम बहुत मेहनत करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन की अगर बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन में क्या है, प्रवणता माइनस एक वाली सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए। क्या प्रवणता एक वाली माइनस एक वाली सभी रेखाओं का समीकरण, जिसकी प्रवणता माइनस एक है, प्रवणता क्या है माइनस एक, तो प्रवणता को हम m से लिखते हैं, तो प्रवणता माइनस एक वाली सभी रेखाओं के समीकरण ज्ञात करना है। क्या रेखाओं के समीकरण, रेखाओं मतलब ज्यादा रेखाएं होंगी, एक ही नहीं होगी। रेखाओं के समीकरण आपको क्या करने हैं भैया, ज्ञात करने हैं, ठीक है, ज्ञात कीजिए। जो वक्र, वक्र क्या दिया है, y equal to one upon x minus one, ठीक है, को स्पर्श करती है, इसको स्पर्श करती है। तो एक बात याद रखना, स्पर्श रेखा की प्रवणता और उसके समांतर रेखा की प्रवणता बराबर होती है, ठीक है। अब जरा समझो, आपको क्या ज्ञात करना है, रेखाओं का समीकरण ज्ञात करना है जिसकी प्रवणता माइनस वन हो। तो माइनस वन वाली रेखाओं के समीकरण ज्ञात करना है। चलो हम निकाल लेंगे माइनस वन वाली जिसकी प्रवणता है, ऐसे रेखाओं के समीकरण हम ज्ञात तो करेंगे, लेकिन हमने बताया समीकरण ज्ञात करने के लिए क्या चाहिए, m तो चाहिए ही चाहिए है जो दिया है, लेकिन आपको कोई बिंदु भी चाहिए ना, बिंदु भी तो चाहिए, वो आपको नहीं दिया है। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको बिंदु ज्ञात करना होगा। तो बिंदु ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे आप, इसका अवकलन करिए। क्या करेंगे, इसका आप अवकलन करेंगे, क्या हो जाएगा dy by d x equal to, देखिए वन अपान एक्स का अवकलन होता है minus one upon x square, मैंने आपको ये पढ़ाया है, minus one upon x minus one का होल स्क्वायर हो जाएगा, और एक्स माइनस वन का दोबारा होगा तो कोई फायदा नहीं है, वन ही हो जाएगा, ठीक है। तो वन अपान एक्स का अवकलन हो गया minus one upon one minus x square, one minus x square होता है तो वन माइनस वन का होल एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसकी प्रवणता माइनस एक दी है तो इसका मतलब है यहाँ पर आप माइनस वन रख दें। भाई dy by D x को ही तो हम प्रवणता कहते हैं, ठीक है, स्पर्श रेखा की प्रवणता। तो ये माइनस वन यहाँ पे रख दिया, बराबर में माइनस का वन अपान एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। बात क्लियर है। माइनस से आप माइनस कैंसिल आउट कर देंगे और इसको हम x माइनस वन का होल स्क्वायर बराबर में वन लिख सकते हैं, या फिर हम x माइनस वन बराबर में plus minus one, root one में लिखेंगे, रूट वन बाहर निकलेगा तो प्लस माइनस वन। अगर हम x माइनस वन बराबर में, देखिए यदि x माइनस वन बराबर में प्लस का वन लिया जाए तो x बराबर में क्या आ जाएगा, टू, दो वन उधर जाएगा जुड़ जाएगा। और अगर अगर मैं x माइनस वन बराबर में माइनस का वन ले लूँ तो क्या होएगा, x बराबर माइनस वन उधर जाएगा प्लस का वन तो जीरो आ जाएगा। तो x के दो मान निकल के आए हैं, एक दो और एक माइनस जीरो, एक दो और एक जीरो, ठीक है। अब दो बिंदु भी निकलेंगे, x बराबर जब दो होगा तो y बराबर कितना होगा, यहां से निकाल लेते हैं। X बराबर दो तब y बराबर कितना, एक बटे दो माइनस एक, तो ये बन जाएगा जीरो भैया, सॉरी जीरो नहीं वन, वन, दो से एक जाएगा एक, एक बटे एक मतलब एक ही आएगा। तो पहला बिंदु जो आ गया वो आ गया दो कामा एक, एक्स दो वाई इसका एक। अगर मैं x बराबर जीरो ले लूँ तो y बराबर क्या होगा, तो यहाँ पे भैया रखो one upon zero minus one equal to minus का वन हो जाएगा। तो दूसरा बिंदु हो गया जीरो कामा माइनस वन, दो बिंदु हो गए, प्रवणता एक है। आपको समीकरण निकालने हैं रेखाओं के, तो आप क्या करेंगे भैया, हमने बताया है कि एक प्रवणता दी हो और बिंदु दिया हो तो हम समीकरण निकाल लेंगे। अब हमारे पास एक बिंदु ये हो गया, देखो स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करते हैं, पहली रेखा का समीकरण, ठीक है, m है माइनस वन हमारे पास और बिंदु है दो कामा एक। पहले इस बिंदु से निकालेंगे, बाद में दूसरे बिंदु से निकाल लेंगे निकाल लेंगे। फॉर्मूला क्या होता है रेखा का समीकरण ज्ञात करने के लिए, मैंने बता दिया था, फॉर्मूला है y माइनस वाई वन बराबर में m into x minus x one, ठीक है। Y माइनस वाई वन की जगह पे क्या रखेंगे, एक्स वन होता है ये वाई वन, वाई वन का मतलब वन बराबर में m की जगह पर माइनस का one into x minus x one की जगह पर दो, ठीक है, माइनस वन अंदर गुणा हो जाएगा तो y माइनस वन बराबर में माइनस का x, सॉरी ये बन जाएगा माइनस का x और प्लस का दो। इसको एक तरफ लेके आते हैं अगर, तो क्या बनेगा आपके लिए, ध्यान से देखिएगा, y माइनस वन प्लस का x आएगा माइनस का दो आएगा बराबर में जीरो, तो x plus y minus three equal to zero. ये पहला समीकरण निकल आया स्पर्श रेखा का। रेखाओं के समीकरण हमें ज्ञात कर रहे थे, पहली रेखा का समीकरण ज्ञात हो गया, दूसरी रेखा का समीकरण कैसे ज्ञात करोगे, दूसरे बिंदु से। प्रवणता वही है, प्रवणता तो अलग अलग है नहीं, प्रवणता माइनस एक ही, बिंदु भैया है जीरो कॉमा माइनस वन, ठीक है। अब रेखा का समीकरण ज्ञात करो, फिर वही फार्मूला y माइनस वाई वन बराबर में m into x minus x one, formula तो वही होगा, ठीक है। Y माइनस वाई वन की जगह पर क्या, माइनस का वन, तो माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, बराबर में m की जगह पर minus one, x minus x one की जगह पर भैया जीरो आएगा, y प्लस वन बराबर में माइनस का x बचेगा, इधर ले आओगे तो x plus y plus one बराबर में जीरो। ये आपका दूसरा समीकरण आ गया और इस तरह से हमने दोनों रेखाओं के समीकरण ज्ञात कर लिए हैं। बहुत इजी है, बस दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए कि हमें करना क्या है। इसने दिया क्या था, प्रवणता दी थी और कहा था समीकरण ज्ञात कीजिए रेखाओं के। लेकिन रेखाओं के समीकरण ज्ञात करने के लिए केवल प्रवणता की नहीं, प्रवणता के साथ में एक बिंदु भी होना चाहिए। बिंदु ज्ञात करने के लिए हमने इसका अवकलन किया, जो वक्र दिया था इसका अवकलन किया और dy by D x को ही तो हम प्रवणता कहते हैं, उसकी जगह पर माइनस वन रख दिया मैंने और बराबर अवकलन कर लिया और यहाँ से x के दो मान निकले तो y के भी दो मान निकले और इससे दो बिंदु निकल आए, एक बिंदु से एक रेखा, दूसरे बिंदु से दूसरी रेखा। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे। इसके बाद में ग्यारहवां सवाल जो है सेम इसी प्रकार का सवाल है, बिल्कुल सेम इसी प्रकार का सवाल है। ये मैं आपको क्वेश्चन नहीं बताऊंगा, आप इसको देख करके आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको देख करके आप अपने आप निकाल सकते हैं। ठीक है, इसके बाद में बारहवें क्वेश्चन को मैं ले लेता हूँ। हो सकता है कि आप देखो है तो बिल्कुल इसी प्रकार का वो भी क्वेश्चन बारहवां भी, लेकिन मैं फिर सोचता हूँ कि यार इसको तो आपको बता ही देना चाहिए, तो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। ठीक है, ध्यान से देखिए और आप ये याद रखिएगा, आप क्वेश्चंस अपने आप जरूर सॉल्व करिए भाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर बारह। ग्यारहवां मैंने आपके लिए छोड़ा है। बारहवां क्वेश्चन है प्रवणता जीरो वाली। भैया अब की बार प्रवणता कितनी, जीरो। प्रवणता जीरो वाली रेखाओं के समीकरण ज्ञात करने हैं, फिर रेखाओं के ही समीकरण ज्ञात करने हैं। रेखाओं के समीकरण क्या करने हैं, ज्ञात करने हैं, प्रवणता जिनकी जीरो है। ठीक है, और जो इस वक्र को स्पर्श कर रही है, वक्र क्या दिया है, one upon x square minus का टू एक्स प्लस का थ्री, ठीक है, को स्पर्श करते हैं। चलो ज्ञात करते हैं। इसको ज्ञात करने के लिए भी वही है, आपके पास प्रवणता तो दी है लेकिन आपको बिंदु नहीं दिए, तो बिंदु ज्ञात करने के लिए इसका आप अवकलन करोगे। अवकलन करिए भैया जरा, तो आप क्या करोगे, dy by D x करोगे। ठीक है, अवकलन कैसे करोगे, इसको हम x मान लेते हैं, चेन रूल लगाते हैं। वन अपान एक्स का क्या होता है, minus one upon x square, तो x square minus two x plus three का होल स्क्वायर। ये पूरा x है तो वन अपान एक्स का अवकलन होता है minus one upon x square, तो one upon x square, x मैंने इसको मिला था, इसका स्क्वायर हो जाएगा। लेकिन जिसको x माना जाता है उसका दोबारा करना होता है अवकलन, गुणे में लिखना होता है, तो एक्स स्क्वायर का अवकलन टू एक्स हो जाएगा, माइनस दो एक्स का अवकलन दो हो गया। ठीक है, इस तरह से आपके पास जो dy by D x आया, हमें पता है कि dy by D x को ही हम प्रवणता कहते हैं, जिसकी जगह पर हम जीरो लिख सकते हैं, तो यहाँ पे आप जीरो लिख दीजिए, ऊपर हो जाएगा भाई आपके पास माइनस का टू एक्स और माइनस अंदर जाएगा तो ये प्लस का टू हो जाएगा, अपार में क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर माइनस का टू प्लस का थ्री का होल स्क्वायर। देखो क्रॉस मल्टीप्लाई अगर हम करते हैं तो इनके साथ ये गुणा हो जाएगा जीरो, इनके साथ ये गुणा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा भाई, इनके साथ जरा गुणा करिए तो ये क्या बन जाएगा, जीरो हो गया। इनके साथ इनके गुणा करिए तो ये बन जाएगा माइनस का टू एक्स प्लस का टू, टू एक्स इधर लेके आइए, टू एक्स बराबर में टू बचेगा और एक्स बराबर में आपके पास एक बचेगा।
ठीक है, x बराबर क्या मिला आपको, एक मिला। अगर x का मान आपको एक मिल गया है तो y का मान क्या होगा, आप निकाल सकते हैं आराम से। कैसे निकालेंगे, यहीं पर आ, y equal to one upon x की जगह पे क्या रखना है, एक, तो एक का स्क्वायर माइनस में दो गुणे एक प्लस में तीन, तो y बराबर एक बटे एक माइनस दो प्लस तीन, y बराबर में एक बटे तीन एक चार में से दो गया तीन भैया बचा, क्या बचेगा यार, चार में से दो गया दो बचेगा। ठीक है, तो ये आपके पास बचा केवल और केवल दो, तो y का मान एक बटे दो आया, x का मान एक था, तो बिंदु जो निकले हैं बिंदु क्या बने आपके, एक कामा एक बटे दो। ठीक है, और प्रवणता आपकी क्या थी, m बराबर जीरो। रेखा का समीकरण ज्ञात करना है तो देखो एक ही बिंदु निकला है, दूसरा बिंदु तो निकला नहीं है, तो एक ही रेखा यहाँ पर बनेगी, ज़्यादा रेखाएं नहीं मिलेंगी। ठीक है, चलो करते हैं भाई, हम रेखा का समीकरण ज्ञात कर रहे हैं। फॉर्मूला आपको याद हो गया होगा, अब y माइनस वाई वन बराबर में m into x minus x one. ठीक है, y माइनस वाई वन की जगह पर हम क्या लिखेंगे, वन बाई टू बराबर में m, m की जगह पर आप क्या लिखेंगे, zero into x minus x one की जगह पर एक। देखो जीरो का मल्टीप्लाई होगा जब x वगैरह से तो वो तो जीरो हो ही जाना है, कोई मतलब नहीं है। इधर केवल y माइनस वन बाई टू बचा बराबर में जीरो। चाहो तो आप ऐसे भी लिख सकते हो इसको, y बराबर में एक बटे दो उधर कर दिया, चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो टू वाई बराबर में वन, और चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो टू वाई माइनस वन बराबर में जीरो। जैसे भी आपको दिया हो वैसे आप आंसर ले लीजिए, मुझे नहीं पता कि आपके आंसर में कैसा आंसर दिया है, इसमें से कोई भी दिया होगा तो आप लिख सकते हैं। ठीक है, मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा। ये क्वेश्चन नंबर बारह था, बहुत इजी था, बस आपको फंडे क्लियर करने और मैंने जो कर दिए हैं, अगर आपने फंडे क्लियर कर लिए हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आप लोग आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, क्या बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। अगला भैया क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्या दिया है, एक्स स्क्वायर, एक वक्र दिया है भाई, एक्स स्क्वायर अपान कितना है भाई, nine plus y square upon sixteen बराबर में वन। ये एक इलिप्स दिया है एक तरीके से ना। उन पर, उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखाएं, स्पर्श बिंदु हमें ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, बिंदु, बिंदु, ठीक है। और कौन से बिंदु, दो बिंदु ज्ञात करने। पहले एक ऐसा बिंदु जिस पर स्पर्श रेखा जो है वो एक्स अक्ष के, एक्स अक्ष के समांतर हो, क्या हो, समांतर हो, ठीक है। ऐसा बिंदु ज्ञात करना है जिस पर स्पर्श रेखा खींची जाए वो एक्स अक्ष के समांतर आ जाए। तो जरा हम ज्ञात करते हैं भैया, इस पर स्पर्श रेखा पहले बिंदु ज्ञात करना है। तो अब यहाँ पर देखो इनडायरेक्टली क्या दिया गया, एक्स अक्ष के समांतर होने का मतलब मैंने पिछले वाले video में ही बताया था, बताया था, अगर आपने देखा है तो आपको पता होगा कि एक्स अक्ष के समांतर होने का मतलब क्या है कि उसकी प्रवणता जीरो होती है, और वाई अक्ष के समांतर होने का मतलब है उसकी प्रवणता इन्फानाइट होती है, ठीक है। ये दोनों कॉन्सेप्ट आपको पता होंगे तभी आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे बहुत आसानी से। एक्स अक्ष के समांतर है, इसने इस, इसका मतलब इसने बोल दिया है कि इसकी जो प्रवणता है भैया वो जीरो है, ठीक है। इसने m बराबर जीरो नहीं दिया है, इसने इनडायरेक्टली बताया। चलो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है भैया, इसका आप अवकलन करिए और m d y by d x जगह पर डी वाई, एम का मतलब होता है d y by d x, ठीक है, तो d y by d x की जगह पर जीरो रख देते हैं। चलो करो भाई, एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स अपान में नाइन, वाई स्क्वायर का हो जाएगा टू वाई अपान में सिक्सटीन है, और वाई के साथ में d y by d x रहता है, आपको पता ही होगा, और आगे वन का अवकलन जीरो ही होगा। चलो ठीक है, इतना हो गया। अब क्या कर रहे हैं, कुछ नहीं, dy by D x की जगह पर जीरो रख देना है, इसी को हम m कहते हैं, हमें पता है ना dy by D x को ही, भैया कहाँ गया मार्कर यार, dy by D x को ही हम m कहते हैं, प्रवणता कहते हैं। तो टू एक्स अपान में नाइन प्लस टू वाई अपान में सिक्सटीन इंटू में जीरो बराबर में जीरो, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा जीरो से मल्टीप्लाई होके, तो बचेगा क्या आपके पास, टू एक्स अपान नाइन बराबर में जीरो, नाइन भी उधर जाएगा जीरो, दो भी उधर जाएगा जीरो, इसका मतलब है एक्स बराबर में जीरो आया। और भैया जब x बराबर जीरो आएगा तो y का मान क्या आएगा, हम यहाँ से निकालेंगे, ठीक है। इसमें रखिए x बराबर जीरो है तो जहाँ पर x आएगा वहाँ पर जीरो रख दो, जीरो का स्क्वायर अपान में नाइन प्लस y का स्क्वायर अपान में सिक्सटीन बराबर में वन, जीरो का स्क्वायर से गुणा होके ये तो वाला पूरा पोर्शन जीरो हो गया, बचेगा आपके पास वाई स्क्वायर, सिक्सटीन इधर उधर कर देंगे तो सोलह उधर हो जाएगा, और y बराबर रूट में सोलह होकर के y बराबर प्लस माइनस चार हो जाएगा, ठीक है। तो बिंदु जो निकल के आए आपके, वो बिंदु क्या निकल के आए जो आपको ज्ञात करना था, जीरो x का मान है और y का मान है प्लस माइनस चार, या फिर अलग अलग आप लिखना चाहते हो तो एक बिंदु हो जाएगा जीरो कामा चार, दूसरा बिंदु हो जाएगा जीरो कामा माइनस चार, तो आप ऐसे लिखें या फिर ऐसे दो अलग अलग लिखते हैं, ठीक है। तो ये बिंदु हो गए जहां पर x अक्ष के समांतर होगी स्पर्श रेखा, पहला इसका हो गया। दूसरा इसका जो पार्ट है y अक्ष के समांतर है, तो ये आप नोट कर लीजिए, उसके बाद में हम आपको बताते हैं जब ये y अक्ष के समांतर होगी। मैंने अभी तो बता ही दिया है आपको y अक्ष के समांतर होने का मतलब क्या है, जरा समझिए आप। दूसरी कंडीशन है इसकी y अक्ष के समांतर। जब समान समांतर स्पर्श रेखा वाई अक्ष के समांतर होने का मतलब क्या है, इसने m बराबर क्या बता दिया है, इन्फानाइट। ओके, नो प्रॉब्लम, आराम से करते हैं। अब इसका फिर अवकलन करते हैं, क्या बनेगा, टू एक्स अपान नाइन बराबर में two y upon sixteen d y by d x बराबर में जीरो। एक काम करते हैं, पहले यार d y by d x निकाल लो, जिससे आपको आसानी से समझ में आएगा, ठीक है। टू एक्स अपान नाइन को उधर कर देते हैं, सो इधर बचेगा two y upon sixteen d y by d x. ये पहले वाले में भी कर सकते थे, लेकिन हमने उसमें ज़्यादा हमें ईजी लगा उस तरह से। अब यहाँ पर हो सकता है थोड़ा सा आपको समझने में दिक्कत हो, मैं तो आपको ऐसे बता देता, फिर फ़ायदा क्या है, जरा समझो, ठीक है। यहाँ से d y by d x निकालूंगा, सोलह ऊपर गुणे में जाएगा, टू वाई बटे में आ जाएगा। So d y by d x का जो वैल्यू निकलेगा भैया, माइनस का दो एक्स बटे नौ तो है ही, गुणे में क्या जाएगा सोलह, बटे में क्या आएगा दो वाई, दो से दो खत्म, एक्स नहीं खत्म है, ठीक है, और तो कुछ खत्म नहीं होगा। चलो तो डी वाई बाई जो डी एक्स निकला है इधर लिखते हैं, ठीक है, dy by D x जो निकला है वो निकला है माइनस का सोलह एक्स बटे नौ वाई। ओके कंफर्म। अब जरा देखिए, इसने अब की बार m को क्या बताया, इन्फानाइट, तो इसकी जगह पर dy by D x की जगह पर इन्फानाइट रखेंगे आप, माइनस सोलह बटे सोलह एक्स बटे नौ वाई। अच्छा, इन्फानाइट का मतलब आप इनडायरेक्टली हमेशा ये रख लिया करो कि वन अपान जीरो, भाई एक को जीरो से अगर भाग करोगे तो क्या आएगा, इन्फानाइट, यही तो है। तो आप यहाँ पर वन अपान जीरो मान करके चल लो कि वन अपान जीरो है बराबर में माइनस सोलह एक्स बटे नौ वाई, तिर्यक गुणा कर दो, जीरो से इसकी गुणा हो जाएगी नौ वाई से एक की गुणा नौ वाई, और बराबर में जीरो से जब गुणा हो जाएगी तो ये जीरो, इसका मतलब है y का वैल्यू भी आपका जीरो आएगा। Y का वैल्यू जीरो आएगा तो x का क्या होगा, यहाँ पर आप रख दीजिए वैल्यू, ठीक है, रखें। देखो x की जगह पर एक्स स्क्वायर ही रखो, बटे में नाइन है, प्लस y की जगह पर आप जीरो रखेंगे, जीरो का स्क्वायर बटे सोलह बराबर में एक, इसका मतलब तो खत्म है, जीरो का स्क्वायर हो गया, ये नौ बचेगा उधर कर देंगे, एक्स स्क्वायर बराबर नौ, एक्स बराबर रूट नौ और एक्स बराबर प्लस माइनस थ्री आएगा। तो बिंदु क्या आया आपके पास, जो बिंदु आपके पास ज्ञात करना था वो भैया x कामा वाई होता है ना, तो x क्या है plus minus three comma y का मतलब जीरो। अलग अलग लिखना चाहते हो तो थ्री कामा जीरो लिखो, फिर माइनस थ्री कामा जीरो लिखो, ठीक है। तो इस तरह से मेरे ख्याल से आप ये समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन बड़ा इजी था, आपने समझा धैर्य से, बस धैर्य बना करके videos देखते रहिए भैया। डेली जो मेरे videos आ रहे हैं आपको शाम को पाँच बजे मिलते हैं, आप उनको देखिए। अगर आप प्रीवियस वाले videos देखना चाहते हैं, अगर आपने नहीं देखे तब भी आप जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है application of derivative का, उसमें सारे के सारे चैप्टर वाइज videos आपको मिल जाएंगे, ठीक है, देखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन भी लेते हैं।
भैया क्वेश्चन नंबर 14 की अब हम बात करने वाले हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 में क्या दिया है, दिए वक्रों पर निर्दिष्ट बिंदुओं पर स्पर्श रेखा और अभिलंब रेखा के समीकरण ज्ञात कीजिए। मतलब नीचे वक्र दिया है और बिंदु दिए हैं, स्पर्श रेखा का भी समीकरण आपको ज्ञात करना है, अभिलंब रेखा का भी समीकरण ज्ञात करना है, दोनों ज्ञात करने हैं। क्वेश्चन थोड़े लंबे हैं लेकिन आप समझेंगे तो आसानी से कर पाएंगे। पहला क्वेश्चन मैं आप बात बताता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन इसमें जो दिया है वो दिया है एक वक्र y is equal to x की पावर फोर माइनस का six x cube okay plus thirteen x square minus का टेन एक्स प्लस फाइव, ठीक है। और बिंदु आपको दे दिया है जीरो कामा पाँच पर। सबसे पहले आपको स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करना है, फिर अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना है। तो समीकरण ज्ञात करने के लिए हमें पता है कि एक बिंदु पता होना चाहिए और उसकी प्रवणता पता होनी चाहिए। बिंदु तो आपके बार दिया है, प्रवणता आपको ज्ञात करना है। तो प्रवणता dy by D x निकालेंगे तो वो आ जाएगी अभिलंब की प्रवणता और अभिलंब सॉरी स्पर्श रेखा की प्रवणता, और स्पर्श रेखा की प्रवणता का उल्टा करके माइनस लगा देंगे वो अभिलंब की प्रवणता आ जाएगी। दोनों प्रवणताएं भी आसानी से निकल सकती हैं, नो प्रॉब्लम। करते हैं, अवकलन करें भाई, d y by d x equal to क्या हो जाएगा, फोर एक्स क्यूब, यही होगा। तीन नीचे आएगा छः तिया अट्ठारह बन जाएगा एक्स स्क्वायर, दो नीचे आएगा तेरह दूना छब्बीस एक्स बन जाएगा और माइनस का दस हो जाएगा, ठीक है। देखो अगर इक्वेशन हमने गलत नहीं नोट किया है तो सही आएगा हम लोगों का आंसर, अदरवाइज हो सकता है गड़बड़ आ जाए। जीरो कामा पाँच पर आपको निकालनी है तो एम आप निकाल रहे हैं, इसी को हम एम कहेंगे। फोर इंटू एक्स की जगह पर आपको क्या लिखना है, जीरो, जीरो का क्यूब माइनस में अट्ठारह एक्स की जगह पे आपको जीरो का स्क्वायर प्लस छब्बीस गुणा एक्स की जगह पे जीरो और माइनस का दस। तो भैया आपकी जो प्रवणता निकल के आई है ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, माइनस का दस, ये आपकी प्रवणता है। प्रवणता आपको पता हो गई है, बिंदु आपको पता है, स्पर्श रेखा का समीकरण आप निकाल सकते हैं। ये स्पर्श रेखा का समीकरण होगा, ठीक है। अभिलंब के समीकरण की बात करेंगे तो इसकी हम प्रवणता बदल लेंगे, बस फार्मूला वही रहेगा, फार्मूले में कोई चेंजमेंट नहीं भैया, ठीक है। जरा समझो, y minus Y one, स्पर्श रेखा का समीकरण निकाल रहे हैं, y minus y one m into x minus x one. Y minus y one की जगह पे क्या लिखेंगे भैया, सॉरी वाई वन की जगह पे पाँच, एम की जगह पर माइनस का दस, एक्स माइनस एक्स वन की जगह पर भैया जीरो, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, y माइनस पाँच बराबर है माइनस का दस एक्स हो जाएगा, दस एक्स इधर आएगा तो प्लस का दस एक्स प्लस का y माइनस का पाँच बराबर जीरो, ये आपका स्पर्श रेखा का समीकरण तो निकल आया। अब आप अभिलंब का समीकरण निकालना चाहते हैं भैया, ये स्पर्श रेखा का था, ठीक है।
ये स्पर्श रेखा की प्रवणता है। अब अभिलंब रेखा की अगर आप प्रवणता निकालना चाहते हैं तो अभिलंब रेखा की प्रवणता को अगर मैं m से ही व्यक्त करूं, m से ना करके m डैश कर दें क्या, m डैश से व्यक्त करता हूं तो क्या हो जाएगी, दस का उल्टा करिए वन अपान दस, चिन्ह बदल दो, माइनस का था तो प्लस हो गया, चलो प्लस का चिन्ह लगाते भी नहीं है तो वन अपान टेन कह सकते हैं इसकी प्रवणता। अब फिर फॉर्मूला यही है, y माइनस वाई वन बराबर में m, m की जगह पर आपकी बार m डैश अभिलंब की है, x माइनस एक्स वन, ठीक है। Y माइनस वाई वन की जगह पे आप क्या लिखोगे, बिंदु वही है, बिंदु तो बदला ही नहीं है ना, प्रवणता केवल बदली है, बिंदु वही है, तो क्या हो जाएगा भाई पाँच, ठीक है, और बराबर में m डैश की जगह पे क्या लिखोगे वन अपान टेन, और x माइनस एक्स वन की जगह पर जीरो, दस इधर आएगा तो दस वाई हो जाएगा, माइनस दस पच्चे पचास हो जाएगा, बराबर में एक के अंदर गुणा कर देंगे तो x हो जाएगा माइनस जीरो। X भी इधर ले आओ या फिर इनको सबको उधर कर दो, जैसी आपकी मर्जी है, मैं इनको उधर कर देता हूँ, x प्लस का रहेगा, दस वाई उधर जाएगा माइनस का दस वाई, पचास उधर जाएगा तो प्लस का पचास बराबर में जीरो बचेगा। ये आपका अभिलंब का समीकरण आ गया और ये आपका स्पर्श रेखा का समीकरण आ गया। मेरे ख्याल से दोनों बातें आप समझ गए होंगे। पहला क्वेश्चन इसका हो चुका है। इसी प्रकार से बिल्कुल सेम इसी प्रकार से आपको क्या करना है, दूसरा क्वेश्चन भी करना है। भैया दूसरा क्वेश्चन इसका करके मैं दिखाऊं कि आप कर लेंगे। अच्छा देखो, अब मैं एक क्वेश्चन दूसरा और कर रहा हूं, उसके अगला वाला क्वेश्चन फिर आप यार कर पाएंगे, फिर मुझसे ना कहना कि ये भी बता दो सर, ठीक है ठीक है। देखो मैं दूसरा भी आपको करके दिखा रहा हूं, समझ लो आप, ठीक है। क्वेश्चन दिया है y इक्वल टू एक्स की पावर फोर माइनस में सिक्स एक्स क्यूब, ठीक है, plus thirteen x square minus का टेन एक्स प्लस फाइव, ठीक है। ये क्वेश्चन है आपके पास। इक्वेशन तो यार वही है जो ऊपर वाले में थी, है, और बिंदु केवल बदल दिया है, एक कॉमा तीन कर दिया है, फालतू में मिटा दिया था मैंने, चलो कोई बात नहीं है। हमें यहाँ भी स्पर्श रेखा और अभिलंब रेखा के समीकरण ज्ञात करने, तो सबसे पहले क्या करोगे आप, इसका अवकलन करो, d y by d x four x cube हो जाएगा, छः तिया अठारह एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तेरह दूना छब्बीस एक्स हो जाएगा, माइनस का दस हो जाएगा और पाँच का तो जीरो हो जाता है, ठीक है। आपको m ज्ञात करना है तो m ज्ञात करोगे भैया स्पर्श रेखा की, m है ये स्पर्श रेखा की m, ठीक है। तो चार x की जगह पर एक रखना है, एक का क्यूब अठारह, एक का स्क्वायर छब्बीस, एक माइनस दस, ठीक है। तो ये भैया स्पर्श रेखा की प्रवणता निकल रही है, m बराबर चार होगा, माइनस अठारह होगा, प्लस का छब्बीस माइनस का दस, तो m बराबर छब्बीस चार तीस, ठीक है। छब्बीस और चार कितने हो गए तीस, और अठारह माइनस के और माइनस के दस, ये बन गया अट्ठाईस माइनस के, तो ओवरऑल दो आ गया। तो प्रवणता आपकी जो आई है वो दो आई है, m बराबर दो।
अब m दो है, अब स्पर्श रेखा का समीकरण याद कर लो, ठीक है। ये स्पर्श रेखा की प्रवणता है, स्पर्श रेखा का समीकरण y माइनस वाई वन बराबर में m into x minus x one, यही होगा। Y माइनस वाई वन क्या है, थ्री, वो बिंदु है वहां से उठा के रखना, m, m की जगह पर दो रखिए आप, x minus x one, x कितना, x कितना, x तो x ही रहेगा, एक्स वन कितना वन, ठीक है। चलो अंदर गुणा कर देते हैं, y माइनस थ्री बराबर में टू एक्स और माइनस का भैया टू हो जाएगा, y को उधर कर दो तो टू एक्स माइनस का टू माइनस का y जाएगा प्लस का तीन जाएगा बराबर में जीरो, अर्थात two x minus y plus में वन बराबर में जीरो। ये आ गया आपका स्पर्श रेखा का समीकरण। अब मैं अभिलंब की प्रवणता अगर देखूं तो अभिलंब की प्रवणता कितनी हो जाएगी भैया बताओ जरा। अभिलंब की प्रवणता आप कैसे निकालोगे, मैंने बताया m बराबर m डैश कर देते हैं, m डैश बराबर में इसका उल्टा करिए, दो का उल्टा एक बटे दो, निशान बदल दो माइनस वन बाई टू, बस इतना ही तो करना है। फार्मूला लगा दो, y माइनस वाई वन बराबर में m dash into x minus x one, ठीक है। y माइनस वाई वन की जगह पे क्या रखोगे भैया तीन, m डैश की जगह पे minus one by two into x minus x one की जगह पर एक, ठीक है। दो की इधर गुणा हो जाएगी, दो वाई माइनस का दो तीन छः बराबर में माइनस का एक्स और माइनस माइनस प्लस का वन, एक्स इधर कर लोगे वन भी इधर कर दोगे, एक्स इधर आएगा प्लस का टू वाई है माइनस का छः है माइनस का वन आएगा बराबर zero, x plus two y minus का सेवन इक्वल टू जीरो, और ये आ गया भैया अभिलंब का समीकरण। मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर चौदह के मैंने पहला और दूसरा बता दिया है। अब आपको तीसरा और चौथा क्वेश्चन लगाने में कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए, आराम से आप लगा सकते हो। जहां पर m निकालना है तो हमने बताया अवकलन करिए, x की जगह पर एक दो, अच्छा देखो चौथे वाले में जीरो जीरो है तो x की जगह पर जीरो रख देना, y की जगह पर जीरो रख देना, जहां पर आए जैसा रख दो, प्रवणता जीरो आ जाएगी, प्रवणता जीरो आ जाएगी, तो और सरल क्वेश्चन बन जाएगा। एक्स वन की जगह पर जीरो, वाई वन की जगह पर जीरो, तो कितना सरल क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। तो तीसरा और चौथा आप अपने आप लगा लेंगे, उसमें कोई टेंशन वाली बात है नहीं मेरे ख्याल से। अब मैं पांचवा क्वेश्चन इसका, इसी का पांचवा पोर्शन मैं आपको करवाने जा रहा हूँ, ध्यान से देखिए भाई, ठीक है। पांचवा सवाल, क्वेश्चन नंबर चौदह का जो पांचवा क्वेश्चन है वो भैया का दिया है, x बराबर दिया है, x बराबर कॉट टी, ठीक है, सॉरी कॉट टी नहीं है, कॉस टी है भैया, क्या है कॉस टी, और y बराबर जो है वो है साइन टी, और t बराबर आपको पाई बाई फोर पर स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करना है। T बराबर पाई बाई फोर पर स्पर्श रेखा का समीकरण। अब देखो अब की बार आपको m भी नहीं दिया है, प्रवणता भी नहीं दी है, केवल ये दिया है x ये है y ये है और t बराबर पाई बाई फोर पर आप ज्ञात करिए, तो m, m तो दिया नहीं है।
तो अब आपको क्या करना है, पहले तो x निकालना होगा, पहले बिंदु भी निकालना है, प्रवणता भी निकालनी है। तो बिंदु और प्रवणता दोनों निकाल लेंगे, टेंशन ना लेना। कैसे निकालेंगे ये जरा देखो आप। सबसे पहले dy by D x ज्ञात करने के लिए आप यहाँ पर क्या करेंगे, dx upon D T. पिछला वाला अगर क्लास देखा है तो आपको पता होगा ऐसे कंडीशन में हम प्रवणता कैसे निकालते थे। तो इनका पहले t के सापेक्ष अवकलन करिए, इसका t के सापेक्ष अवकलन करिए, तो कॉस t का क्या होगा अवकलन, माइनस का साइन t होगा, ठीक है। अगेन जब इसका हम अवकलन करेंगे तो dy upon D T करेंगे, ये क्या हो जाएगा, साइन t का होता है कॉस t। आपको dy by D x चाहिए ना, तो आप क्या करते हैं, dy by D T से dx upon D T को भाग करेंगे, मतलब कॉस t से कॉस t को माइनस साइन t से भाग करेंगे तो बनेगा माइनस का कॉट t, ठीक है। कॉस बटे साइन होता है कॉट, कॉट टी। अब आप बिंदु पहले ज्ञात करिए, ध्यान से देखना, पहले प्रवणता ही ज्ञात कर देते हैं। चलो t बराबर पाई बाई फोर पर प्रवणता क्या हो जाएगी, m बराबर जहाँ पर t है वहाँ पर पाई बाई फोर लिखिए आप, ये कॉस नहीं है कॉट है, ठीक है। पाई बाई फोर रखा तो m बराबर क्या आ गया आपके, कॉट पाई बाई फोर मतलब कॉट पैंतालीस, कॉट पैंतालीस का मान भैया एक होता है, तो m जो है प्रवणता आपकी एक आ गई। आपको अब बिंदु और पता करना है, तो बिंदु पता करने में कुछ नहीं है, x की जगह पर x बराबर में दिया है कॉस t, t की जगह पर पाई बाई फोर रखो आप, तो कॉस पाई बाई फोर मतलब कॉस पैंतालीस का मान एक बटे रूट दो होता है, और y में रखो इसी प्रकार साइन पाई बाई फोर, इसका भी मान एक बटे रूट दो होता है, तो x कामा y ही तो बिंदु होते हैं, x का मतलब one by root two, y का मतलब वन अपान रूट टू, ठीक है। तो ये भैया बिंदु आ गए, ये आपके पास प्रवणता आ गई। अब आप निकाल सकते हैं स्पर्श रेखा का भी समीकरण और अभिलंब रेखा का भी समीकरण। स्पर्श रेखा का जब आप समीकरण निकालेंगे तो ये स्पर्श रेखा की प्रवणता है, याद रखिएगा ये किसकी प्रवणता है, स्पर्श रेखा की प्रवणता है। अभी आपको अभिलंब की प्रवणता ज्ञात करनी पड़ेगी, मैंने बताया है जैसे आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो स्पर्श का प्रवणता कैसे आप निकाल चुके हैं, स्पर्श रेखा का समीकरण निकालेंगे, सूत्र आपके पास है y minus y one into m into x minus x one, यही रहेगा ना, कोई टेंशन नहीं है भैया। रख दो वैल्यूज पुटअप करिए, तो y माइनस वाई वन की जगह पे आप रखेंगे वन अपान रूट टू बराबर में m, m की जगह पर आप प्रवणता रखेंगे माइनस वन, ठीक है, x माइनस एक्स वन की जगह पर भी रखेंगे वन अपान रूट टू, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप क्या करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्या करना है, y minus one upon root two minus अंदर जाएगा माइनस एक्स प्लस का वन अपान रूट टू हो जाएगा भाई, इतना हो गया।
चलो x और y सब एक तरफ कर लेते हैं हम, तो ये क्या बन जाएगा, x प्लस वाई माइनस का वन अपान रूट टू और माइनस का वन अपान रूट टू वो भी उधर जाएगा तो माइनस का ही हो जाएगा। ये बनेगा आपके पास x प्लस वाई माइनस का वन अपान रूट टू माइनस का one upon root two, two upon root two हो जाएगा बराबर में जीरो। सो x प्लस वाई बराबर में आप क्या कर सकते हो, आ, x प्लस वाई और रूट टू से रूट टू जाएगा तो माइनस का रूट टू केवल बचेगा। तो इस तरह से आप इसको आंसर दे सकते हो। मेरे ख्याल से अब आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। और इसको आप दूसरे तरीके से भी अगर लिखना चाहते थे तो लिख सकते थे, इसको ऐसा भी लिख सकते, रूट दो से गुणा कर दो, root two x plus root two y minus का टू बराबर में जीरो, इस प्रकार से भी समीकरण लिखा जा सकता है। ये आपकी मर्जी है आप कैसे लिखते हैं, मुझे नहीं पता आंसर में कैसे लिखा है, ना भी मैं मैच करता चल रहा हूँ, आप समझ लीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया भैया स्पर्श रेखा का समीकरण, ये हो गया आपका स्पर्श रेखा का समीकरण, ठीक है। अब अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना है तो बोर्ड की कमी है, मैं स्पर्श वाला मिटा रहा हूँ और अभिलंब का मैं नोट करता हूँ, आप लोग इसको जरा नोट कर लीजिए, ठीक है। फिर मैं अभिलंब का बताता हूँ। चलो वीडियो रोक करके आप देख लिया करो, ठीक है। अब अभिलंब का जब समीकरण मैं आपको बताता हूँ, जरा ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो आपको अभिलंब की प्रवणता चाहिए, तो अभिलंब की प्रवणता भैया होगी कितनी, जरा बताइए आप। इसका आप उल्टा करिए, एक का उल्टा एक ही होता है, चिन्ह बदल दो, माइनस था तो प्लस कर दो, ठीक है। तो ये हो गई आपकी अभिलंब की प्रवणता, एम डैश इसे लिख सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो अब अभिलंब का जब समीकरण आप निकालेंगे तो क्या करेंगे, y minus y one into में m dash x minus x one, ठीक है। Y माइनस वाई वन की जगह पर वही वन बाई रूट टू बराबर में m की जगह पर one, x minus x one की जगह पर वन अपान रूट टू, ठीक है। x एक तरफ लेके आइए तो ये बन जाएगा y minus one by root two. अब देखो ये x इधर आएगा, माइनस का x आ जाएगा, प्लस का वन बाई रूट टू आ जाएगा, उधर बचेगा कुछ भी नहीं, प्लस का रूट टू और वन बाई रूट टू एक कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा y माइनस एक्स बराबर जीरो या फिर x माइनस वाई बराबर जीरो या फिर x बराबर y। जैसे भी इक्वेशन लिखा हो आप वैसे मान लेना, मैं उत्तर नहीं मिला रहा हूँ, आप लोग अपने हिसाब से देख लेना आपके उत्तर माला में जैसे भी दिया हो। तो ये हो गया भैया अभिलंब का समीकरण। मेरे ख्याल से आप ये क्वेश्चन नंबर चौदह आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर जब अगर हम चलें तो ज़रा देखिएगा यार, मेरी बुक तो आपने देखी है कितनी हालत ख़राब है, कोई बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या दिया गया है देखिए, क्वेश्चन नंबर 15 में दिया है वक्र, देखो वक्र y इक्वल टू क्या दिया है, x square minus two x, x square minus two x plus seven, ठीक है, कि स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है आपको? आपको ज्ञात करना है स्पर्श रेखा का समीकरण, ठीक है। चलो इसमें भी दो कंडीशन दी गई हैं। कब? पहला स्पर्श रेखा का समीकरण वो ज्ञात करना है जो रेखा two x minus y plus नौ के समांतर है। किसके समांतर है? रेखा two x minus y plus नौ बराबर जीरो के समांतर है। भैया अगर इस रेखा के समांतर है स्पर्श रेखा, जरा समझिए, तो स्पर्श रेखा की प्रवणता और इस रेखा की प्रवणता बराबर होगी, क्योंकि कोई स्पर्श रेखा जिस रेखा के समांतर है तो उन दोनों की प्रवणताएं बराबर होंगी। लंबवत होती हैं तो उसकी स्पर्श रेखा की प्रवणता पहले निकालनी पड़ती है, उसका लंबवत करके, ठीक है। अब जरा देखिए, तो ये इस रेखा के समांतर है स्पर्श रेखा, तो इस रेखा की अगर हम प्रवणता निकाल लें, वही प्रवणता स्पर्श रेखा की हम मान लेंगे, ठीक है। तो इस रेखा की पहले प्रवणता बताइए आपको क्या है। अभी आपको प्रवणता भी नहीं पता, स्पर्श रेखा का समीकरण तो ज्ञात करना है, इसकी प्रवणता तो पता नहीं है और बिंदु भी तो नहीं पता है, बिंदु और प्रवणता दोनों निकालनी है। तो इसकी पहले प्रवणता ज्ञात करते हैं। इसकी प्रवणता क्या हो जाएगी भैया? प्रवणता मैंने बताया था माइनस ए अपान बी, आपको याद आया पिछली वाली क्लास में मैंने विस्तार से बताया था और उससे पिछले वाले क्लास में तो विधिवत बताया था, केवल बेसिक ही इसका, ठीक है। तो m बराबर क्या आ जाएगा भैया, ए एक्स का गुणांक माइनस का दो अपान बी की जगह पर माइनस का एक, तो ये आ गया ओनली टू। तो इसकी प्रवणता जो है भैया वो टू है। अगर प्रवणता दो है इसकी तो भैया स्पर्श रेखा की भी प्रवणता दो ही होगी। अगर स्पर्श रेखा की प्रवणता दो है तो आप इसका अवकलन करिए और dy by D x जगह पर दो रख सकते हैं। करिए भाई, dy by D x बराबर में टू एक्स स्क्वायर माइनस का, सॉरी मैं क्या बोल रहा हूँ यार, ध्यान से देखना, एक्स स्क्वायर का अवकलन क्या हो जाएगा, टू एक्स माइनस का टू, सात का जीरो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Dy by D x की जगह पर मैं दो रख सकता हूँ तो दो रखिए, बराबर में दो एक्स माइनस का दो, दो इधर आएगा, चार बराबर में दो एक्स, या फिर एक्स बराबर में आप डायरेक्टली दो लिख सकते हैं। एक्स बराबर दो आएगा तो भैया वाई बराबर कितना आएगा जरा बताइए आप, यहाँ पर रखिएगा एक्स की जगह पर दो का स्क्वायर माइनस में दो गुणे दो प्लस का सात, तो y बराबर दो का स्क्वायर चार, और ये चार खत्म, बचेगा क्या सात। तो बिंदु आपके पास निकला दो कामा सात। प्रवणता आपके पास है m बराबर में दो, क्या आप अब रेखा का समीकरण निकाल सकते हैं, स्पर्श रेखा का समीकरण निकाल सकते हैं? यस, आप निकाल सकते हैं। आपके पास फॉर्मूला है y माइनस वाई वन बराबर m into x minus x one. इस समीकरण में आप रखेंगे और रेखा का समीकरण निकाल लेंगे। एक्स वन की जगह पर दो, वाई वन की जगह पर भैया सात और एम की जगह पर दो रख करके कैलकुलेट कर लीजिए, रेखा का समीकरण आ जाएगा। इसी प्रकार से अब बी वाला इसका पोर्शन हम लोग करेंगे। इसको आप आगे आप समीकरण निकाल लेंगे, मैं निकालने वाला नहीं हूँ, आप निकाल करके बताएंगे आंसर में क्या आया, ठीक है, कमेंट करके आप बताइएगा। मैं आगे बढ़ता हूँ और इसका बी पोर्शन आपको बताता हूँ, ठीक है। आप निकाल लेंगे ना, इजी है, इसलिए मैंने सोचा कि छोड़ दिया जाए, थोड़ा बहुत तो आप लोग करोगे। वैसे भी कुछ बच्चे हैं जो मक्कारी करते हैं, मैं आपको नहीं कह रहा, आपको नहीं कह रहा हूँ, कुछ बच्चे हैं आपको छोड़कर, ठीक है, जो मक्कारी करते हैं, तो कोई बात नहीं है। चलो भाई, इसका जो बी पार्ट है वो क्या कहता है, उसमें भी स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करना है, लेकिन कब, जब रेखा जो है, रेखा जो है वो फाइव वाई, ठीक है, माइनस पंद्रह एक्स, सॉरी कैसे लिखता हूँ यार मैं, पंद्रह एक्स बराबर तेरह पर लंब है, ठीक है, इस पर लंब है, अगर इस पर लंब है तो इसकी पूर्णता और इसकी स्पर्श रेखा की पूर्णता बराबर नहीं हो सकती। आप क्या करेंगे, इसकी रेखा की पूर्णता निकालिए और ये लंब रेखा की पूर्णता निकल आएगी, और लंब रेखा की पूर्णता से अगर आप स्पर्श रेखा की पूर्णता निकालना चाहते हैं, मैंने बताया था अभिलंब की पूर्णता से स्पर्श की पूर्णता निकालना चाहते हैं तो उल्टा करिए, माइनस लगा दीजिए, बस हो जाती है। स्पर्श की दी हो तो अभिलंब निकल आती है, अभिलंब की दी हो तो स्पर्श निकल आती है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इस पर पहले इसकी पूर्णता निकाल करके उल्टा करके माइनस लगा देंगे तो वो स्पर्श रेखा की पूर्णता हो जाएगी। तो इस रेखा की जो प्रवणता होगी एम डैश बराबर माइनस ए अपान बी से निकालोगे। अब जरा ध्यान से ये समझना कि माइनस ए, ए का मतलब है एक्स का गुणांक, यहाँ पर एक्स का गुणांक क्या है, माइनस पंद्रह है, तो माइनस ए की जगह पर माइनस पंद्रह आप लिखिए, बी की जगह पर पाँच रखेंगे, कैलकुलेट करेंगे, पाँच तिया पंद्रह माइनस माइनस प्लस तीन आ जाएगा। इस ये रेखा की जो प्रवणता आई है तीन आई है और ये अभिलंब है तो अभिलंब की प्रवणता तीन है। आपको निकालना क्या स्पर्श रेखा, तो स्पर्श रेखा की पूर्णता चाहिए। स्पर्श रेखा की पूर्णता कैसे निकालते हैं, जब अभिलंब की दी हो स्पर्श की निकालना हो तो क्या करना, बस उल्टा करना है, माइनस लगाना है। स्पर्श की दी हो तो अभिलंब की निकल आती है, इस अभिलंब की दी हो तो स्पर्श की निकल आती है, बस आपको उल्टा करके माइनस लगा के, ठीक है। तो ये हम निकाल सकते हैं यहाँ पर स्पर्श की पूर्णता। अब तो निकालिए आप स्पर्श की, स्पर्श रेखा की पूर्णता आप लिख लेना, ठीक है, की प्रवणता, स्पर्श रेखा की पूर्णता m बराबर क्या आ जाएगी, तीन का उल्टा एक बटे तीन माइनस लगा दीजिए, ठीक है।
ये हो गई। अब आप इसका अभी आपको बिंदु ज्ञात करना है तो बिंदु कैसे ज्ञात करोगे, इसका अवकलन करिए आप, y का अवकलन dy by D x होगा बराबर में एक्स स्क्वायर का टू एक्स माइनस में दो, ठीक है। dy by D x ये m तो है, यही स्पर्श रेखा की प्रवणता है जिसे हम dy by D x कहते हैं, रख सकते हैं माइनस का एक बटे तीन यहाँ पे बराबर में टू एक्स माइनस का टू, टू इधर आएगा तो प्लस का टू माइनस का एक बटे तीन माइनस का एक बटे तीन बराबर में दो एक्स, तो यहाँ पर दो एक्स बराबर में भैया आएगा पाँच बटे तीन, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो x बराबर आएगा वो आएगा आपका पाँच बटे छः। अगर x का मान अगर पाँच बटे छः आया तो y कितना आएगा, यहाँ पर आप रखेंगे पाँच बटे छः का होल स्क्वायर, देखिए यहाँ पे रखा माइनस दो एक्स की जगह पर पाँच बटे छः रखते जाइए प्लस सात, इसको आप कैलकुलेट करेंगे पाँच का स्क्वायर पच्चीस, छः का स्क्वायर छत्तीस माइनस का पाँच का दो इंटू पाँच दूनी दस हो जाएगा, ठीक है, पाँच दूनी दस बटे में छः माइनस प्लस का सात हो जाएगा। Y इक्वल टू भैया छत्तीस, यहाँ पर आप एलसीएम ले लोगे, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे छत्तीस, यहाँ पे एलसीएम लिया तो ये तो पच्चीस आएगा, छः का पड़ा छः बार छत्तीस बार छत्तीस और माइनस दस का गुणा साठ आ जाएगा और प्लस का बारह सात और छत्तीस गुणा हो गई सात छः बयालीस का दो, दो सौ बावन आ जाएगा भैया, ठीक है। दो सौ बावन और पच्चीस दो सौ सतहत्तर, दो सौ सत्तर से साठ जाएगा तो आपके पास बचेगा जो y का वैल्यू यहाँ पे लिख देते हैं दो दो सौ सत्रह बटे छत्तीस, ठीक है। तो आपके पास जो बिंदु निकल के आया वो जरा ध्यान से देखो क्या है, x का मान क्या है, x का मान है पाँच बटे छः, y का मान है दो सौ सत्रह बटे छत्तीस, ठीक है। यहाँ पे रख दीजिए और वैल्यू फाइंड आउट करिए, मतलब बिंदु आ गया है और प्रवणता आपको पहले से पता है, रेखा का समीकरण निकालिए, y माइनस वाई वन बराबर में m into x minus x one यही होता है, y माइनस वाई वन की जगह पर दो सौ सत्रह बटे छत्तीस, ठीक है, m, m की जगह पर माइनस का एक बटे दो रखिए तो माइनस का एक बटे तीन, sorry x minus x one की जगह पर पाँच बटे छः रखेंगे, ठीक है। इसको कैलकुलेट करिए तो छत्तीस वाई कर देते हैं, माइनस का दो सौ सत्रह पूरे के बटे में छत्तीस हो गया, बराबर में अंदर गुणा कर दें माइनस एक्स बटे तीन, माइनस माइनस प्लस का पाँच बटे छः तीन अठारह हो जाएगा, ठीक है। तो इसको और आप क्या कर सकते हैं, देखो छत्तीस वाई माइनस का दो सौ सत्रह करेंगे आप बटे में छत्तीस, ठीक है, बराबर में माइनस का एक्स, देखो एलसीएम यहाँ पे ले लेते हैं यार, छत्तीस क्या अठारह ले लेते हैं यार, अठारह, ठीक है, तिछाक अठारह छः बार जाएगा तो माइनस का छः एक्स हो जाएगा और अठारह एक कम अठारह तो पाँच ही रहेगा, अठारह दूना छत्तीस, दो की गुणा उधर कर देंगे तो ये बन जाएगा छत्तीस वाई माइनस का दो सौ सत्रह बराबर में दो की गुणा माइनस का बारह एक्स और माइनस प्लस का दस, ठीक है। एक तरफ ले आएंगे तो बारह छत्तीस वाई तो इधर है ही, देखो छत्तीस वाई है प्लस का बारह एक्स आएगा, माइनस का दो सौ सत्रह है माइनस का दस बराबर में जीरो, तो ये बनेगा छत्तीस वाई प्लस का बारह एक्स और माइनस का दो सौ सत्ताईस बराबर जीरो, ये आपका आंसर आ जाएगा। मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आ गई होगी और आज की क्लास भी काफ़ी लंबी हो चुकी है तो आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 तक के क्वेश्चंस हम लोगों ने कर लिए हैं, लेकिन अगली वाली क्लास में आकर के हम लोग आगे के क्वेश्चंस के करेंगे। बहुत आसानी से आप समझ पाओगे, ये मेरा वादा है। मैं आपको बहुत सरल तरीके से समझाने का प्रयास करूँगा।
जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे आपको लेवल बढ़ता मिलता जाएगा, लेकिन हम आपको हमेशा सरल तरीके से समझाने का प्रयास करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए बाय बाय। अपनी पढ़ाई करते रहिए और चैनल को शेयर जरूर कर दीजिए।